हाय गाइस, क्या हाल चाल है? सभी के मेरा नाम दीपांशु और स्वागत है आप लोग का एक और नई वीडियो में। आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई ये लाइट की इतनी तारीफ़ करता रहता है हर वीडियो में, नेगेटिव वाली वीडियो में भी ये कह रहा था कि लाइट अच्छी है, हर वीडियो में ये कहता है, तो दिखाते क्यों नहीं है कि इसकी लाइट कैसी परफॉर्म करती है। तो मैंने सोचा कि अब दिखा देते हैं, तो अच्छे से अब मैं आपको दिखा पाऊँगा और ये भी दिखा दूँगा कि दिन में इसकी डी आर एल्स कैसी लगती है, क्योंकि दिन में तो डी आर एल्स ही दिखानी बनती है। तो भाई सबसे पहले इसकी चाबी से ही स्टार्ट करते हैं कि जब इसे अनलॉक करते हैं तो कैसे लुक आता है इसकी लाइट्स का। अनलॉक करते ही इसकी एल ई डीज़ ऑन हो जाती है, तीन बार ब्लिंक करती है, मैंने आपको बताया था। तो फ्रंट से भाई जो इसमें बीस्ट लुक आता है वो अनलॉक करने के बाद आता है। थोड़ा नीचे करता हूँ ताकि और बढ़िया लगे। देखना अनलॉक करूँ मैं, बीस्ट मोड ऑन, ऐसी फीलिंग आती है। बाकी कुछ लोगों को ये बीस्ट ना लगे और मैं बीस्ट कर रहा हूँ फिर भी उसके लिए सॉरी। भाई पीछे से अनलॉक करूँगा और पीछे से देखना, पीछे से बिना लाइट के मैंने बताया था कि बिना लाइट ऑन करे मुझे पीछे से इसका लुक इतना ज़्यादा पसंद नहीं जितना मुझे सफारी और हैरियर का है। पर इसका जब लाइट्स ऑन हो जाती है तो फिर इसका लुक एकदम से बदल जाता है, एकदम बढ़िया हो जाता है। ये देखो, और ये दिन में भी जली रहती है वाली लाइट्स पीछे की, ये भी डी आर एल्स ही है। देखो पीछे से बढ़िया लुक आता है इसमें, ये वाली लाइट क्या शेप बनाती है, एक और बार दिखा दूँ, ऐसे तीन बार ब्लिंक करती है। अब इन डिटेल बात करते हैं लाइट्स की कि क्या चीज़ है। हाँ, इसके लिए मुझे फ्लैश ऑफ करनी पड़ी थी। इसमें जैसे कि XUV500 में पडल लैंप्स आती थी, वही दिख नहीं रहा होगा यहाँ पे, ये जो इसका ओ आर वी एम है इस पे इस तरफ आती थी, अंधेरे में देख लेना भाई, सॉरी। अब इसमें क्या है, ऊपर आपको कोई पडल लैंप नहीं मिलती, लेकिन नीचे इसकी तरफ मिलती है और ये डिज़ाइन तक बनाती है नीचे। ये देखो डॉट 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 ऐसे डिज़ाइन से बना रही है, मतलब कोई लोगो तो नहीं बन रहा, बस डिज़ाइन बन रहा है। ये भी बहुत यूनिक लगा मुझे। और एलईडी है, कोई बल्ब नहीं है, जैसे मेरी ग्लेंजा में बल्ब थी वो दिखती ही नहीं थी ना के बराबर, तुमने दी क्यों थी, इसमें है भाई फ़ायदा, पूरा उजाला कर दिया। देखो इस तरफ, ये देखो भाई यही लाइट। और हर आगे के दोनों फ्रंट डोर्स पे आपको ये वाली लाइट मिलेगी जो कि इंडिकेट करती है कि आपका डोर खुला हुआ है। ये, ये वाली लाइट पीछे से अगर कोई पैसेंजर आ रहा है तो उसे दिख जाए कि हाँ भाई लाइट जल रही है लाल रंग के, भी रुक जाओ। अब मैंने फ्लैश ऑन कर दिया, अब गाड़ी के अंदर चलते हैं। हाँ तो वही लाइट कर दी है ऑफ। अब इस गाड़ी में जैसे कि एम्बिएंट लाइट नहीं आती है तो ये इसमें बहुत दिक्कत लगती है। जैसे इसमें आपने देखा कि कितना अंधेरा था, बस गाड़ी ऑन करने के बाद भी इतना ज़्यादा कैबिन लाइट अप नहीं हुआ। जैसे कि अगर कोई एम्बिएंट लाइट वाली गाड़ी तो उसमें खिड़कियाँ और पैसेंजर साइड पूरी ऐसी लाइटनिंग हो जाती है उस साइड, जो कि बहुत अच्छा लगता है। और इतनी महँगी गाड़ी में भाई थोड़ी सी तो दे देते हैं। बाकी एम्बिएंट लाइट के नाम पे आपको एक तो ये मिलेगी यहाँ पे, जिसे आप ऑफ भी कर सकते हैं। ये वाला बटन है, वो बहुत प्यार से एक ट्रांजिशन टाइप में जाती है और आती भी प्यार से, ये देखो एकदम धीरे धीरे ग्लो करती है। और एक एम्बिएंट लाइट के नाम पे आपको यहाँ पे मिलेगी, जो कि आपको सीट एडजस्टमेंट्स वाली है, और इसमें सारे नंबर्स ग्लो करते हैं। और इसमें एक चीज़ बहुत अच्छी है, वो मैं आपको बताऊंगा क्या है।
और एक भाई ये वाली चीज़ है एम्बिएंट लाइट के नाम पे, पूरा इसमें जो डायल है ना, ये भाई यहाँ से पूरा ग्लो करता है। मतलब कितना ये वाली चीज़ सही बताऊँ, इससे भी बढ़िया लगती है मुझे और इससे भी बढ़िया लगती है ये वाली चीज़। अब मैं फ्लैश जला देता हूँ और उससे पहले ये भी दिखा दूँ कि ये सारी चीज़ें देखो कितनी बढ़िया तरीके से ग्लो करती है। शायद मुझे लगता है कि हैरियर और सफारी में ये वाले ग्लो नहीं करते, जो पावर विंडो कंट्रोल्स है, इनका मुझे डाउट है थोड़ा सा, पर इसमें सारे ग्लो करते हैं। स्टीयरिंग व्हील वाले भी आपको सारे बटन आपको इसमें ग्लोइंग वाले मिलेंगे। पहले सारी डोर की दिखा दूँ आपको। हाँ भाई, इस साइड भी देखो आपको ये वाली लाइट मिलेगी और इस साइड भी आपको ये स्टॉप वाली कि डोर खुल रहा है, ये वाली वार्निंग लाइट भी आपको देखने को मिलेगी इस साइड पे भी। पीछे मिलती है? नहीं भाई, ये सिर्फ फ्रंट फ्रंट के डोर पे आपको मिलेगी। ये देखो, इसकी रीडिंग लैंप्स भी मुझे यूनिक सी लगी थोड़ी। मैंने अपनी गाड़ी में देखी और गाड़ी पे भी आती होगी। मुझे, मैंने पहली बार ऐसी देखी है भाई। देखो, इसकी रीडिंग लैंप्स नीचे नहीं मारती, इसकी रीडिंग लैंप्स यहाँ मारती है इधर। इनका प्रोजेक्शन देखो, इस थोड़ी आगे की तरफ है इनका प्रोजेक्शन, और ये वाली इधर मारेगी देखना। ये देखो, नीचे की जगह इस तरफ मार रही है ये वाली, ये वाली जो रीडिंग लैंप है। और पीछे ये भी देखो, सारी एलईडीज है, कितनी प्यारी प्यारी लाइट्स है। ये तो बहुत ज्यादा ब्राइट है भाई सही में ये वाली, और ये वाली भी यहाँ इस साइड भी है। देखो कितनी ब्राइट ब्राइट लाइट्स है पूरी गाड़ी में। देखो कैसा उजाला कर दिया एकदम। और सीट भी वाइट है तो इसका भी थोड़ा फर्क पड़ता है गाड़ी के अंदर उजाले के लिए। अब चलो अब मेन हेडलाइट्स पे आ जाते हैं। उससे पहले गाड़ी को एक बार ऑन कर लेते हैं। यहाँ से मैंने गाड़ी को ऑन करा और देखो भाई फ्रंट में हो गया उजाला, बढ़िया। अब जैसे कि मैंने आपको पॉजिटिव वाली वीडियो में बताया था कि इसकी जो हेडलाइट्स है ना भाई, वो बहुत ही भयंकर परफॉर्म करती है हाई बीम पे। ये देखो भाई, ऐसी लगती है कुछ। मैंने फॉग लैंप्स भी ऑफ कर रखे हैं। वैसे इसके जो फॉग लैंप्स है ये कॉर्नरिंग के टाइम पे ऑफ रहते हैं, तो कॉर्नरिंग के टाइम पे ग्लो करते हैं। इसके फॉग लैंप्स में भी अलग ही टेक्नोलॉजी है भाई। इसके जो फॉग लैंप्स है भाई वो ऐसे भी लगते हैं कि हाई बीम भी है, और देखो भाई साइड की तरफ भी मारते, मेरी आंखों पे लग रही है डायरेक्टली। ऐसे है भाई इसके फॉग लैंप्स कुछ। लुक देखो एक बार भाई कैसे लगता है। यहाँ से तो एकदम पूरा ये हाफ स्क्वायर सा लुक आता है ना, ये कितना बढ़िया लगता है इसमें। इसके जो फॉग लैंप्स में कॉर्नरिंग फंक्शन भी आपको मिलता है। ये देखो, ये फ्रंट की तरफ भी मारते हैं और इस तरफ भी मारते हैं। मतलब आपको फ्रंट के लिए तो ये मदद करेंगे ही, ऊपर से साइड के लिए भी मदद करेंगे। और अगर ये जली रहेगी ना, जैसे जब अगर मैं गाड़ी बंद कर देता हूँ लाइट जली रहेगी, तो मैं इसे दबा के लाइट्स को ऑफ भी कर सकता हूँ। और थ्रो देखो भाई, थ्रो कैसा लगा आपको? ये लो बीम पे है इसका थ्रो। अब हाई बीम पे भी करूँगा। अब भाई गाड़ी की ये वाले जो थ्रो है इसे एक बार हाई बीम पे करके देखते हैं। चाबी मैंने अंदर रख दी, वो शोर कर रही थी ना। ये देखो अभी लो बीम पे है और फॉग लैम्प्स अभी ऑन है। एक बार ऑफ करके देखते हैं कि फॉग लैम्प्स ऑफ करने के बाद कैसा है। सॉरी मैंने लाइट हेडलाइट्स ऑफ कर दी, headlights on, fog lamps off. जैसे कि मैंने बताया था कि फॉग लैम्प थोड़ी फ्रंट की तरफ भी मारती है, हाई बीम, हाई बीम की तरह थोड़ी सी फ्रंट की तरफ प्लेस्ड है। तो देखो जहाँ पे लो बीम नीचे है ना इसकी तरफ, जैसे लो बीम पे है अभी तो नीचे नीचे आ रही है, मतलब लो बीम से भी ऊपर फॉग लैम्प जलते हैं इसके हाई बीम की तरह। देखो अभी मैंने सिर्फ हाई ये फॉग लैम्प्स ऑन करे और हाई बीम की तरह ऊपर की तरफ आ गए।
कितनी तगड़ी प्लेसमेंट है भाई, और ऊपर से देखो साइड में भी आ रही है, यहाँ तक लाइट आ रही है, क्योंकि कॉर्नरिंग के भी काम करता है। इतने स्मार्ट फॉग लैम्प्स है भाई इसके, बहुत स्मार्ट। अब सारी लाइट्स एक और बार बंद कर देता हूँ मैं। अब एकदम इसका जो एक ट्रांजिशन की तरह बंद होती है और जलती भी एक ट्रांजिशन की तरह ही है जब ऑन करते हैं। अभी कोई है नहीं ना मेरे साथ भाई लाइट ऑन ऑफ़ अंदर से करके दिखाने के लिए तो मुझे बाहर से करके दिखाना पड़ रहा है। अब मैं सारी जलाता हूँ, देखो ये जलाई, बंद करी, जलाई, ये देखो कितना प्यारा उजाला कर देती है। अब मैं आपको बता दूँ कि इसकी जो लो बीम है ना, ये लो बीम अभी फॉग लैम्प और करता हूँ ताकि सिर्फ अभी लाइट की आपको परफॉर्मेंस बता पाऊँ। इसकी जो लो बीम है इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मुझे अपनी ग्लेंजा की लगती थी, मेरा ओपिनियन है, पता नहीं क्यों मुझे लो बीम इसकी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं लगी, पर जिसकी मैं तारीफ़ कर करके थक गया भाई वो इसकी हाई बीम है। ये देखो आप खुद डिफरेंस देखो भाई, मुझे ऐसा लग रहा है कि लो बीम थोड़ी पीली पीली सी है, हल्की सी पीली वहाँ से पड़ रही है, लेकिन हाई बीम की ब्राइटनेस देखो आप कितनी वाइट है, कितनी भयंकर। और मैं आपको बता दूं कि हुंडई और किया वाले भाई, जैसे कि उनमें भी आपको इस प्राइस में ऐसी एलईडीज देखने को मिल जाती है, बहुत सारी गाड़ी में देखने को मिलती है, पर उनकी तो बहुत ही कमज़ोर है, इसमें बहुत ज़्यादा। उनकी हेलोजन जो मेरी क्रेटा में वो इतनी कमज़ोर है, उनकी एलईडी भी कमज़ोर। और जब एक इंडियन कंपनी ने, जैसे कि महिंद्रा ने, महिंद्रा की भी किसी गाड़ी में नहीं थी, महिंद्रा ने भाई जब दी ना एलईडी तो ऐसी दी, मतलब इसके कॉम्पिटिशन में मेरे ख्याल से बहुत ही कम गाड़ी ऐसा आपको परफॉर्मेंस देती होगी। बाकी आप इसे फॉर्चुनर से मत, उन सबसे कंपेयर मत करना, मैं इसकी सेगमेंट के हिसाब से बता रहा हूँ। और जीप से भी मत करना, जीप को भी थोड़ा साइड कर दो क्योंकि जीप की भी अच्छी है। मैं सिर्फ किया से और मेनली क्रेटा और सफारी से इसे कॉम्पीट कर रहा हूँ, और अगर क्रेटा से कर रहा हूँ तो अल्कजार से भी हो रही है साइड बाय साइड। अब इसकी जो लाइट्स है ना, इसमें आपको चार मोड देखने को मिल जाते हैं। पहले सारी ऑफ कर लेते हैं, ऑफ पे रहने देते हैं, फॉग लैम्प्स भी ऑफ कर लेते हैं। अब भाई क्या है कि जब आप इसे ऑटो पे करोगे और अगर रात हो रही है, या फिर अगर इसे आप हाई बीम पे करोगे और सामने किसी गाड़ी की हाई बीम नहीं है, तो ये ऑटोमेटिकली लो बीम पे आ जाएगी, जिसे हाई बीम असिस्ट कहते हैं। मतलब बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए हाई बीम पे रहेगी ऑटो पे। और भाई ये है इसकी सिर्फ और सिर्फ मेरे ख्याल से एलईडीज जो है इसकी डीआरएल्स है, उन्हें रात के टाइम पे जैसे ऑन रहती है वो उस वाले मोड के लिए है ये वाला मेरे ख्याल से। एक बार मैं भी चेक कर लूँगा। और भाई ये वाले जो है ये सारी की सारी आपको लाइट्स ऑन करने के लिए है, ये वाला जो मोड है high beam low beam properly on करने के लिए, मतलब ऑटोमेटिक पे नहीं, आप दिन में भी ऑन कर रख सकते हो, ऑटोमेटिक पे दिन में ऑफ, रात में ऑन। तो अब हम करते हैं ऑटो पे, ये करी मैंने एक बार ऊपर, और देखो मैं हाई बीम पे करूंगा, अब मैं कर रहा हूँ हाई बीम पे, देखो मैं कुछ नहीं कर रहा, अपने आप भाई लो बीम पे आ रही है। हाई बीम देखो ऐसे दिखा दूं, हाई बीम देखो भाई मैं कुछ नहीं कर रहा, अपने आप लो बीम पे आ रही है। ऑटो पे यही है कि एक हाई बीम पे आपकी गाड़ी रहने ही नहीं देता। और इसमें फॉग लैम्प्स मिसिंग है हैरियर और सफारी की तरह, मुझे ऐसे कोई बड़ी दिक्कत नहीं लगी। और हाँ, इसमें हैरियर और सफारी की तरह एक चीज़ है बढ़िया कि इसमें जो नंबर प्लेट की लाइट्स आती है, ये आपको क्रेटा और सेल्टोस की तरह आपको पीली वाली नहीं मिलती ना अल्काजार की तरह, आपको दोनों इंडियन ब्रांड्स में आपको व्हाइट वाली मिलती है एलईडी, जिनका भाई देखो थ्रो इतना तगड़ा है कि आपको ज़मीन तक उजाला मिल रहा है इनमें, इतनी प्यारी लगती है और लग्जरी लुक आता है मेरे ख्याल से, क्योंकि लग्जरी गाड़ी में यही व्हाइट कलर की लाइट्स यूज़ होती है ज़्यादातर।
एंड भाई जब इसमें ब्लिंकर्स ऑन हो जाते हैं तो देखो कुछ ऐसे लुक आता है। इसमें स्वाइप इंडिकेटर्स देखने को आपको मिलते हैं, जो कि आपके आगे से और पीछे से दोनों साइड से आपके ब्लिंक करते हैं। ओ पे भी आपको इंडिकेटर देखने को मिलेगा। इनकी जो ये वाला जो फ़ंक्शन है ना भाई स्वाइप होने वाला, ये एकदम इसे लग्जरी लुक से देते हैं।
अब भाई गाड़ी को बस ये इसकी वैसे प्रैक्टिकली भी दिखा दूँ कि लाइट कैसे काम करती है। ऐसी लगती है भाई कुछ हाई बीम पे है, सारी लाइट्स ऑन है, सारी की सारी ऑन है फॉग लैम्प्स के साथ। देखो, सामने तक रेंज कितनी बढ़िया है इसकी गाड़ी की। अब लो बीम पे करता हूँ। लो बीम पे इतनी मैक्सिमम रेंज है, आप देख लो। और अब मैं कर देता हूँ इसे हाई बीम पे। ये देखो हाई बीम पे रेंज और ज़्यादा बढ़ गई है और ब्राइटनेस भी और ज़्यादा बढ़ चुकी है इसकी। इसकी जो लाइटनिंग है ऐसी लगती है कि भाई मतलब हर चीज़ कवर करती है, साइड भी कवर करती है, दोनों साइड भी और फ्रंट भी अच्छे से कवर करती है। और जिस तरफ़ मोड़ोगे उस तरफ़ की कॉर्नरिंग लाइट्स अभी ऑन हुई। हाई बीम लो बीम, ये देखो भाई सामने जो दीवार सी है इसकी टिन की दीवार है, इस पे देखो। एक चीज़ भी अच्छी है इसमें कि हेलोजन लैंप्स का यूज़ ही नहीं करा, ना गाड़ी के अंदर करा ना बाहर। अरे हाँ बूस्टर हेड लैम्प्स तो भाई अभी दिखा नहीं पाऊँगा इस जगह पे। बूस्टर हेड लैम्प्स के लिए खाली रोड चाहिए, उस पर साठ सत्तर से ऊपर होनी चाहिए।
तो भाई अगर आपको मेरी लाइट का दिया गया रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और भाई ये वाली वीडियो में अगर कुछ रह गया हो लाइट से रिलेटेड तो कमेंट में लिख के बता देना और माफ़ भी कर देना। मुझे अभी धीरे धीरे एक्सपीरियंस हो रहा है कैसे कैसे रिव्यू करते हैं, व्लॉगिंग करते हैं। और इसी के साथ भाई चलते हैं, okay tata bye bye, thank you for watching guys.